सो गाइज आज जो चीजें मैं बताने वाला हूँ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है कि थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर के अंदर कौन सी चीजें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो guys, thermal property of matter आपको करके रखना चाहिए क्योंकि आगे आपके बाकी एग्जाम्स के लिए ये बहुत चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो इलेवंथ की अगर मैं बात करूँ तो इलेवंथ के लगभग हमने इतने सब चीजें करवा दी, बट अभी देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे बहुत कम पढ़ रहे हैं, बहुत कम फोकस कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारा मोटिवेशन थोड़ा डाउन होता है। तो आज एक चीज मैं जरूर करूंगा, अगर कि आप चाहते हो कि Pradeep sir thermal property of matter ये चैप्टर स्टार्ट करें, तो इस वीडियो पे मैं ज्यादा तो नहीं बोल रहा हूँ, फिर भी 500 लाइक एंड 200 कमेंट का अगर ये टारगेट पूरा करते हो तो ये थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर मैं एक झटके में आपको खत्म करके दे दूंगा और बहुत सिंपल तरीके से। आपने पूरे साल भर हमने आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा मेहनत किया। जैसे ही ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम खत्म हो जाएगा, ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम के बाद आपके भी हम लाइव लेक्चर रखने वाले हैं, जिससे आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलेगा। तो thermal property of matter, okay, thermal मतलब आप सभी को पता है, थर्मल मतलब हीट होता है, और मैटर क्या है, थर्मल मतलब मैटर का जो हीट की प्रॉपर्टी है वो क्या क्या है, उससे रिलेटेड चीजें इसके अंदर दी हुई है। अगर मैं बोलूं पूरे चैप्टर के अंदर का आप पढ़ के बस खत्म करना चाहते हैं तो बहुत सारी चीजें ऑलरेडी आपको पता है। टेम्परेचर क्या होता है, फिर मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर, वो जो यूनिट्स है वो आप सभी को पता है लगभग। तो हम जब स्टार्ट करेंगे तो मैं बताऊंगा आपको। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू अगर मैं आपको बताऊं ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, देन इसके बाद ये डेफिनेशंस कुछ हो गए। अ, हाँ, आइडल गैस इक्वेशन आप लोगों ने केमिस्ट्री में भी ऑलरेडी किया होगा, तो PV equal to nRT, Boyle's law, Charles law, फिर इसके बाद गे लुसेक लॉ, ये आपने किया होगा और मेरे ख्याल से आप लोग को आता भी होगा। तो ये इक्वेशन आप लोगों को करना है जो बहुत सिंपल है। फिर इसके बाद coefficient of linear expansion of solid, इसका डेफिनेशन कभी कभार एग्जाम में पूछा जाता है, जो कि बहुत सिंपल है। मैं जब आपको पढ़ाऊंगा ना, यही जो यहाँ दिया हुआ ना उसी को देख के डायरेक्ट बाय डायरेक्ट बता दूंगा, जिससे आप एक झटके में कर लोगे। तो भाई ये, फिर इसके बाद linear expansion, linear expansion, areal expansion, फिर इसके बाद हमारा जो, और ये देखो ये definition coefficient of areal expansion same to same है, बहुत बस कुछ ही चीजें चेंज है जिसको चेंज करके आप एक झटके में पढ़ सकते हो और खत्म कर सकते हो। बाबू उसको उठा दो, गिर गई है। देन इसके बाद वॉल्यूम एक्सपांशन, वॉल्यूम एक्सपांशन में भी सेम अगर आप देखोगे तो ये देखो ये वाला डेफिनेशन देखो, रुको मैं यहाँ कंप्लीट करवा रहा हूँ। देन इसके बाद ये वाला डेफिनेशन, देन ये relation, relation between coefficient of expansion, relation between beta and alpha, ये एग्जाम में ये पूछा जाता है, ये वाला एग्जाम में ये चीजें पूछी जाती है। देन इसके बाद स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, इसके बस डेफिनेशन एंड फॉर्मूले ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में इससे रिलेटेड कुछ चीजें, बहुत सारी चीजें आती है, ये सब थोड़े थोड़े डेफिनेशन और इसके फॉर्मूले। फिर कैलोरोमीटर, ये कैलोरोमेट्री आपने टेंथ स्टैंडर्ड के अंदर भी पढ़ा था, जो आपको थोड़ा बहुत पता है, तो उससे रिलेटेड चीजें, और कैलोरोमेट्री क्या होता है और इसके अंदर का कुछ थोड़ा बहुत इक्वेशन जो आपको समझना है, और एकदम सिंपल सा इक्वेशन है जो आपने टेंथ स्टैंडर्ड में किया था, तो जिसको एक झटके में कर लोगे, तो थोड़ा बहुत ये करना है। फिर इसके बाद अगर मैं बात करूं तो कहाँ गया ये ग्राफ, थोड़ा बहुत आपको समझना पड़ेगा, phase diagram, then latent heat तो आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा था, तो लेटेंट हीट से रिलेटेड जो चीजें दी आप थोड़ा सा समझोगे तो समझ में आ जाएगा। हीट ट्रांसफर में, हीट ट्रांसफर में देखो कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, ये तीन टॉपिक। देन इसके बाद थर्मल कंडक्टिविटी, उसका फॉर्मूला और डेफिनेशन, ओके, थर्मल रेजिस्टेंस, बस उसका फॉर्मूला याद कर लो, उससे आपका स्टेटमेंट कंप्लीट हो जाएगा। एप्लीकेशन में दो एप्लीकेशन याद कर लो, बस हो गया। फिर कन्वेंशन देखो, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, फिर लास्ट वाला हमारा radiation. Newton's law of cooling पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरा बिल्कुल पढ़ने की जरूरत नहीं, बस ये याद रहेगा, इसी से आप स्टेटमेंट डायरेक्ट बाय डायरेक्ट बना सकते हो, एकदम डायरेक्ट बाय डायरेक्ट। तो इस तरह से चीजें करोगे तो ये सबसे सिंपल चैप्टर आपको लगेगा, सबसे सिंपल चैप्टर। अगर आप चाहते हो कि प्रदीप सर आप सभी के लिए ये सब चीजें लाए, तो भाई प्लीज अपनी तरफ से वही रिएक्शन दिखाओ जो आप स्टार्टिंग में दिखा रहे थे, जिससे मुझे भी मजा आए पढ़ाने में और आपको भी मजा आए कि सर हाँ सर अपने लिए फिर से आ गए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।